Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको बेबी पैंट्स बनाना सिखाऊँगी। बहुत ही इजी है और मैं आपको zero to eighteen twenty four month तक के बच्चों का नाप बताती जाऊँगी साथ के साथ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देखिए, जो मैं नाप बना रही हूँ, मैं बना रही हूँ सिक्स टू नाइन मंथ के लिए। अगर आप, मैं आपको नाप बता देती हूँ तो देखिए, अगर आप ज़ीरो टू थ्री मंथ के लिए बना रहे हैं तो आप वेस्ट जो लेंगे, ये मैंने चेन्स बनाई हैं, ये कमर का नाप है, तो ये आप सिक्सटीन इंचेस लेंगे। थ्री टू सिक्स के लिए हम एटीन इंचेस लेंगे, सिक्स टू नाइन के लिए नाइनटीन इंचेस लेंगे और नाइन टू ट्वेल्व मंथ के लिए ट्वेंटी इंचेस लेंगे और ट्वेल्व टू एटीन मंथ के लिए twenty one inches, eighteen to twenty four के लिए ट्वेंटी टू इंचेस लेंगे। तो ये मैंने बना ली है, सेवेंटी एट चेन्स बनाई हैं और चेन्स आपको ढीली बनानी है, ज़्यादा टाइट नहीं बनानी है, हल्के हाथ से बनानी है। अब देखिए क्या करेंगे, इसको यहाँ हम जोड़ लेंगे फर्स्ट वाली चेन में, स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे और चैन का आप ध्यान रखेंगे सीधी ही जुड़नी चाहिए। चैन थ्री बनाएँगे, सॉरी चैन टू बनाएँगे और जो चैन टू हम बना रहे हैं ये हमारा स्टिच नहीं है तो हम जस्ट यहाँ से स्टिच बनाना शुरू करेंगे कि देखिए यहाँ से, तो इसको हम काउंट नहीं कर रहे हैं, अब हम काउंट करेंगे यहाँ से। हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे, ये वन, देखिए जहाँ हमने चैन बनाई थी वहीं एक स्टिच बना दिया है, तो ये हमारा वन है और ये टू। तो ये जो फर्स्ट रो है हमें हाफ डबल क्रोशिया की बनानी है, तो इसको लास्ट तक बना लेंगे। तो हम, हमें काउंट करना है, सेवेंटी एट लिया है, तो आप जो भी नंबर लेंगे आपको ध्यान रखना है कि इवन नंबर ही लें आप, ऑड नंबर नहीं लेंगे। तो मैंने सेवेंटी एट इसीलिए लिया है इवन नंबर, तो आप थोड़ा सा एक या ज़्यादा या कम कर सकते हैं, अगर आपका नाप कम ज़्यादा आ रहा है तो एक स्टिच कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसको मैं हर एक रो पूरे स्टिच बना लूँगी लास्ट तक हाफ डबल क्रोशिया, और ये चैन टू को काउंट नहीं करेंगे तो मैं बना लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ लास्ट तक बना लिया है। अब क्या करेंगे, ये जो ये देखिए चैन टू है और यहाँ पे जो स्टिच है इसमें स्लिप स्टिच अटैच कर देंगे। अब वापस से चैन टू बनाएँगे, वन टू, और देखिए क्या करेंगे, इसको इस तरफ़ पलटेंगे, ये अंदर की तरफ़ से। और यहाँ पे हम जो फ़र्स्ट चैन हमारी शुरू में टू चैन्स बनाई थी, ये देखिए यहाँ जो स्पेस है, यहाँ पे हम इसको स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। अब ये हम काम इस तरफ़ नहीं करेंगे, इस तरफ़ करेंगे, क्योंकि ये हमारी अच्छी साइड है तो ये ऊपर की तरफ़ आएगी तो अच्छी लगेगी। और ये जो साइड है, इस पर हम स्टिच बना लेंगे तो ये नीचे की तरफ़ चली जाएगी और दिखेगी भी नहीं। तो इसलिए हमने इसको इस तरीके से कर लिया है। अब देखिए क्या करेंगे, चैन टू बनाएँगे, वन टू। देखिए ये जो फ़र्स्ट स्टिच दिख रहा है हमें, अब हमें फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो ये देखिए, ये फ्रंट पोस्ट और ये back post double crochet, half double crochet बनाना है, sorry, front front post half double crochet और back post half double crochet बनाएँगे। देखिए कैसे, ये हमने आगे की तरफ़ एक स्टिच को लिया और देखिए इस तरीके से एक साथ बना देंगे। और ये चैन टू हमारा स्टिच नहीं है, हमने फ़र्स्ट वाले स्टिच को ही बनाया है। और ये एक स्टिच हम पीछे की तरफ़ लेंगे और इसको हाफ़ डबल क्रोशिया बना देंगे, फिर एक आगे की तरफ़ और एक पीछे की तरफ़। इस तरीके से इस रो को लास्ट तक पूरा कर लेती हूँ मैं, फिर आपको आगे वाली रो बताऊंगी। तो ये देखिए इस रो को मैंने लास्ट तक बना लिया है। अब देखिए यहाँ पे हम चैन टू के पास यहाँ पे यहाँ पे स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। चैन टू बनाएंगे, वन टू, और फिर देखिए जो आगे की तरफ हम स्टिच दिख रहे हैं उन्हें हमें आगे की तरफ बना लेना है, और जो पीछे की तरफ बन रहे हैं, सॉरी डबल क्रोशिया नहीं बनाने हैं, हाफ डबल क्रोशिया बनाने हैं, और जो पीछे की तरफ दिख रहे हैं वो हम पीछे की तरफ से बना लेंगे। तो ऐसे फोर रो बनाऊंगी मैं। आप जितना बड़ा बैंड चाहें, ये वेस्ट बैंड है तो जितना बड़ा आप चाहें उतना बना सकते हैं। तो मैं इसी तरीके से फोर रो बना लेती हूँ, फिर हम आगे बनाएंगे। तो ये देखिए फर्स्ट हमने वो बनाई थी स्टिच हाफ डबल क्रोशिया की, और उसके बाद हमने फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट बनाए। तो कुल मिला के हमारी ये सिक्स रो है, फाइव रो मैंने ये वाली बनाई है। तो अब देखिए क्या करेंगे, अब हम धागा चेंज कर रहे हैं। अगर आप सेम से ही बना रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मैंने ये वाला धागा देखिए हम यहाँ से यूज़ करेंगे। ये मैंने लास्ट वाला स्टिच बना लिया है और ये यहाँ से हम इस धागे को लगाएंगे दूसरे कलर के। ये स्लिप स्टिच बनाते हैं यहाँ पे। तो अब ये जो वाइट वाला धागा है इसको हम खींच देंगे और यहाँ साथ में लेके चलेंगे, जिससे ये यहीं पे फिनिश हो जाएगा। अब देखिए चैन टू बनाएंगे, वन टू। तो जो चैन टू है वो हमारा वन डबल क्रोशिया नहीं है, तो जस्ट यहीं से हम एक स्टिच बनाएंगे यहीं पे।
आप क्या करेंगे, हर एक स्टिच में वन वन डबल क्रोशिया बनाना है। ये तो इसको लास्ट तक फ़र्स्ट रो है ये हमारी, इसको मैं लास्ट तक बना लूँगी और स्टिच हम काउंट कर लेंगे कि हमारे कितने हैं। तो ये देखिए मैंने स्टिच काउंट कर लिए हैं, यहाँ सेवेंटी एट है स्टिच ही हैं जितने हम शुरू में लिए थे हमने। अब यहाँ पे देखिए हम स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। अब चैन टू बनाएँगे और ये जो चैन टू है हमारा स्टिच नहीं है तो जस्ट यहीं पे हम एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो इसको हम फ़र्स्ट डबल क्रोशिया काउंट करेंगे जो हमने पहला बनाया है। तो देखिए अब इसके बाद हमें क्या करना है, हर सेवन्थ वाले स्टिच पे टू डबल क्रोशिया बनाने हैं। मैं बनाती हूँ first, second, third, four, five, six और ये जो सेवन्थ वाला स्टिच है इस पे हम टू डबल क्रोशिया बनाएँगे। मैं आपको शुरू में बताना भूल गई, मैंने क्रोशिया लिया है 3.50 mm का और ये यार्न है, ये वाली तो फोर प्लाई है लेकिन ये थ्री प्लाई है। मेरे पास यही कलर थ्री प्लाई में था इसलिए मैंने ये यूज़ कर लिया। आप फोर प्लाई भी यूज़ कर सकते हैं, आप ऐसा कुछ नहीं है कि यहाँ पे आपको थ्री प्लाई यूज़ करनी है। तो हर सेवन्थ वाले स्टिच में हम टू टू डबल क्रोशिया बनाएँगे। और फ्रेंड्स एक चीज़ और कि आप मुझे प्लीज़ कमेंट करते रहिए कीजिए, मुझे आपके कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, तो प्लीज़ कमेंट करते रहा करें। और हम हम क्या करेंगे, हर सेवन्थ वाले स्टिच पे स्टिच बढ़ाएँगे। तो आप कोई भी दूर का नंबर, ज़्यादा पास का नंबर नहीं लेना, हमें थोड़ा सा यहाँ पे एक रो में, थोड़े इस रो में ही हमारे स्टिच बढ़ेंगे। थोड़े से स्टिच बढ़ाने हैं तो आप सेवन्थ वाला, एट्थ वाला या नाइन वाला ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं रखना है, तो इन्हीं स्टिच में कोई भी एक स्टिच लेके सिक्स, सेवन, एट, नाइन्थ में कोई से में भी एक स्टिच टू डबल क्रोशिया कर लेंगे हम। तो इसको मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। हर सेवन्थ वाले स्टिच में टू डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो ये देखिए मैंने ये स्टिच बढ़ा लिए हैं और यहाँ पे 90 हो गए। तो ये सेवेंटी सेवन सेवन के मल्टीप्लाई हो रहे थे तो मैंने हर सेवन्थ वाले स्टिच पे स्टिच बढ़ाए हैं। तो अब बड़े से वाला नंबर देख लें, कोई भी ज़्यादा पास वाले स्टिच पे स्टिच नहीं बढ़ाने हैं। तो देखिए अब इसको हम स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। यहाँ पे मेरे पास 90 स्टिच हैं। तो देखिए अगर आपके कोई कम या ज़्यादा हो जाते हैं तो आपको सिर्फ करना क्या है, ये देखिए इवन नंबर होने चाहिए। अगर आपके 89 हो रहे हैं तो आप एक स्टिच कहीं भी बढ़ा दें एक्स्ट्रा में तो 90 हो जाएँगे, या फिर आप एक स्टिच कम कर सकते हैं। वैसे अभी एक स्टिच बढ़ा देंगे तो ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि हम इस रो में बढ़ा ही रहे हैं। तो यहाँ पे आपके 90 स्टिचेस हो जाएं या आपके, आप जो भी नंबर ले रहे हैं, मेरा 90 नहीं, जो भी अगर आपने कोई और नंबर लिया तो आपको इवन नंबर होने चाहिए और नंबर नहीं होने चाहिए यहाँ पे। अब देखिए अब क्या करना है, हमें हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बढ़ा के हमें इसका ये वाला हिस्सा पूरा करना है। तो मैं बना लेती हूँ, फिर आपको आगे बताऊँगी।
तो ये देखिए मैंने बना लिया है और मैं आपको बता देती हूँ कि ये आपको किस किस ग्रुप के लिए कितना कितना लेना है। तो देखिए अगर आप ज़ीरो टू थ्री मंथ के लिए बना रहे हैं तो आप लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस ये वाला हिस्सा है, ये हमारा पैर के, अब यहाँ से हम पैरों को अलग करेंगे, यहाँ तक हमारा। तो ये 6.5 लेंगे, अगर थ्री टू सिक्स ले रहे हैं तो सेवन इंचेस लेंगे। मैंने सिक्स टू नाइन बना रही हूँ तो मैंने इसको सेवन पॉइंट फाइव इंचेस लिया है। नाइन टू ट्वेल्व के लिए आप एट इंचेस लेंगे और ट्वेल्व टू एटीन मंथ के लिए आप एट पॉइंट फाइव इंचेस लेंगे और एटीन टू ट्वेंटी फोर के लिए आप नाइन इंचेस लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ तक बना लिया है। अब हम इनके आप काउंट करेंगे, जितने भी स्टिच हैं उसके आधे स्टिच पे हम मार्क कर देंगे। तो मैं मार्क कर लेती हूँ पहले। तो ये देखिए मैंने ये फोर्टी फाइव वाला स्टिच है, फोर्टी फिफ्थ वाला स्टिच है ये। तो यहाँ से भी हमारा ये वाला फोर्टी फाइव वाला स्टिच होगा और ये वाला फोर्टी फाइव होगा। तो मैंने इस स्टिच पे मार्क कर लिया है और यहाँ पे हमारा ये वाला इस तरफ़ से काउंट करेंगे तो ये वाला फोर्टी फाइव वाला है, इस तरफ़ से काउंट करेंगे तो ये फोर्टी फाइव वाला है। तो देखिए अब क्या करेंगे, हर एक चैन टू बनाएँगे, वन टू, और चैन टू हमारा डबल क्रोशिया नहीं है तो जस्ट यहीं पे एक वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। और देखिए मैं यहाँ तक स्टिच बना लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे बताऊँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ से स्टार्ट किया और यहाँ तक आगे अब ये जो इसके जस्ट बाद वाला ये देखिए फोर्टी फिफ्थ वाला स्टिच है तो अब इसमें क्या करेंगे हम टू डबल क्रोशिया बनाएँगे, वन और टू। तो जैसा हम सेम इस पैर के लिए कर रहे हैं वैसे ही आपको इसमें करना है, तो मैं आपको सिर्फ़ एक ही बताऊँगी। तो जैसे हम इसमें कर रहे हैं तो यहाँ पे ये स्टिच बनाएँगे, इसमें टू डबल क्रोशिया बनाएँगे। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे इसको स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे। ये जो चैन टू हमने शुरू में बनाई थी यहाँ पे, और ये स्लिप स्टिच से हमने इसको अटैच कर दिया। चैन टू बनाएँगे, वन टू, और देखिए इसमें ही हम एक डबल क्रोशिया जस्ट बनाएँगे। तो याद रखना है हमें कि ये चैन टू हमारा वन डबल क्रोशिया नहीं है। तो बस हमें राउंड राउंड बनाते जाना है, यहाँ से बनाएँगे यहाँ तक, यहाँ से फिर यहाँ तक, ऐसे राउंड राउंड बनाते जाएँगे। तो यहाँ हमारे फोर्टी सिक्स स्टिचेस हैं, तो इसमें भी हमारे फोर्टी सिक्स होने चाहिए। तो देखिए यहाँ पे अभी हम इसको हिस्सा बनाएँगे, उसके बाद हमें थोड़ा सा स्टिचेस कम करने हैं और बॉर्डर बनाना है। तो हम इतना देखिए मुझे ये चाहिए, ये जो हिस्सा बनाएँगे पूरा पैरों का जो चाहिएगा हमें एट इंचेस चाहिएगा, तो मैं इसको six five five point five inches बना लूँगी। तो जो टू एंड हाफ इंचेस रहेगा उसमें हम फंदे घटाएँगे और पैर में जैसे बॉर्डर हमने यहाँ बनाया है वैसा ही बॉर्डर हम पैर में बनाएँगे। तो आपको जो भी साइज़ बना रहे हो तो वैसे अगर ज़ीरो टू थ्री के लिए ये ये वाला एरिया के बाद का हिस्सा बता रही हूँ मैं, ये जो हमने अभी बनाया है ये ऊपर का हिस्सा बना है, इसके बाद वाला जो हमें चाहिएगा तो ज़ीरो टू थ्री के लिए सिक्स इंचेस चाहिएगा, थ्री टू सिक्स के लिए seven inches, six to nine के लिए एट इंचेस लेग्स हैं ये हमारे, और नाइन टू ट्वेल्व मंथ के लिए nine inches, twelve to eighteen के लिए टेन इंचेस और एटीन टू ट्वेंटी फोर के लिए इलेवन इंचेस। तो मैं इसको फाइव पॉइंट फाइव इंचेस तक बना लूँगी, उसके बाद हम इसमें स्टिच घटाएँगे और बॉर्डर बनाएँगे। तो इतना मैं बना लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने ये फाइव इंचेस का बना लिया है, फाइव पॉइंट फाइव का नहीं, फाइव इंचेस का बनाया है मैंने। तीन इंचेस अभी हमें और बनाना है, तो अब यहाँ से हम फंदे घटाएँगे। तो देखिए ये ट्वेल्थ वाली रो है, तो ये वाली रो में हमें लास्ट में एक फंदा घटाना है। तो ये फाइव इंच वाली रो है जिसके लास्ट फाइव इंच हो रहा है ये। तो देखिए ये वन, एक स्टिच, फिर आधा बनाया हमने, फिर दूसरे वाले स्टिच में डालेंगे और ये हमारे पास थ्री स्टिच हो गया। अब इनको एक कर देंगे तो ये हमारा एक स्टिच कम हो गया। यहाँ स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। तो इस रो में हमने एक स्टिच घटाया है। अब हम हर हर रो में दो स्टिच घटाएँगे, तो एक हम शुरुआत में घटाएँगे, एक लास्ट में घटाएँगे। तो देखिए चैन टू बनाएँगे और फर्स्ट वाला स्टिच हम बनाएँगे पूरा, सेकंड वाले स्टिच से हम स्टिच घटाएँगे। तो ये वाला स्टिच तो हम बनाएँगे, ये वन। अब ये देखिए ये दो स्टिच हैं, इनको एक करेंगे। ये हमने हाफ बनाया, अब दूसरे में स्टिच ये धागा डाला और ये देखिए इसको, ये हमारे पास फोर स्टिच हो गए, थ्री किए और एक कर दिए, ये हमारा एक स्टिच घट गया। अब यहाँ से मैं स्टिच लास्ट के दो स्टिच रह जाएँगे जब तक मैं बना लूँगी, यहाँ से बना के इस तरफ आ रही। तो ये देखिए लास्ट के दो स्टिच बचे हैं अब हमारे पास, तो इनको भी हम एक कर देंगे। ये देखिए ये वन हाफ बनाया है और ये टू, अब इनको एक कर देंगे और यहाँ पे स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। फिर चैन टू बनाएँगे, वन टू, और यहाँ पे एक स्टिच बनाएँगे जस्ट। चैन टू हमारा वन डबल क्रोशिया नहीं है, और यहाँ पे दो स्टिच को हम एक करेंगे, ये वन और ये टू, इसको एक कर देंगे। तो ऐसे हम दो या तीन रो में मैं फंदे घटा लेती हूँ। तो जितना आपको चाहिए उतना, जैसे शेप आपको कितना चाहिए, मोहरी कितनी चाहिए, उस हिसाब से आप एडजस्ट भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो मैं तीन या चार रो में फंदे घटा लूँगी, उसके बाद हम इसका बॉर्डर बनाएंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ से देखिए ये वाली जो रो है यहाँ से मिला के सिक्सटीन रो बनाई है। तो हमने ट्वेल्व वाले से स्टिच घटाने शुरू किए थे, ट्वेल्व वाली में हमने एक घटाया और फिर थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन में हमने टू टू स्टिच घटाए हैं। तो अब आप जितना आपको चाहिए, अगर आप और घटाना चाहें तो और भी घटा सकते हैं, अगर आपको लंबाई और बढ़ानी है तो। तो अब देखिए अब हम क्या करेंगे, बॉर्डर बनाएंगे। तो इस वाले धागे को अब मैं यहाँ से हटा दूंगी।
तो देखिए हम यहाँ से वाइट वाला धागा लगाएँगे तो ये यहाँ पे स्लिप स्टिच से लगाएँगे, ये देखिए। और ये जो एक्स्ट्रा धागे हैं इनको हम बाद में सुई में डाल के इनको स्टिचेस में अंदर की तरफ़ डाल देंगे, अच्छे से गांठ लगा के, जिससे ये खुलेंगे नहीं। बनाएँगे चैन टू, वन, टू। और देखिए ये एक स्टिच हम आगे की तरफ़ बनाएँगे, हाफ़ डबल क्रोशिया बनाएँगे, क्योंकि हमने शुरू में भी हाफ़ डबल क्रोशिया बनाए थे। ये वन, और ये देखिए जो दो स्टिच हमने एक के थे इनको एक साथ पीछे की तरफ़ ले लेंगे। ये देखिए ये दो स्टिच है, इनको पीछे की तरफ़ ले लेंगे। फिर एक आगे की तरफ़ स्टिच बनाएँगे हाफ़ डबल क्रोशिया और एक पीछे की तरफ़ बनाएँगे। इसको मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ़र्स्ट रो हमने पूरी कर ली है। अब यहाँ पे हम स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे। चैन टू बनाएँगे, वन टू, और एक स्टिच हम आगे की तरफ़ बनाएँगे जो हमने आगे बनाया था, और उसको पीछे, जो पीछे की तरफ़ उसको पीछे की तरफ़ बनाएँगे। तो ऐसे हम चार या पाँच रो बना लेंगे, जितनी हमने इतनी यहाँ बनाई थी इतनी यहाँ हम बना सकते हैं। तो मैं दोनों जब पूरे हो जाएँगी तो मैं आपको दिखाऊँगी कि ये बनने के बाद कैसा लग रहा है। पूरा बनाने के बाद सेम ऐसे ही हमें इस ये वाला पैर भी बनाना है। तो ये देखिए मैंने ये पूरा बना लिया है। देखिए यहाँ तक अब ये एंड्स हैं, इनको हम स्टिचेस अंदर की तरफ़ डाल देंगे और यहाँ पे इनको एक्स्ट्रा बचेंगे उनको काट देंगे, जिससे इसमें फिनिशिंग आ जाएगी। ये देखिए अब ये क्या है, जब हमने यहाँ पे बनाया तो देखिए यहाँ पे ये थोड़ा सा खुला हुआ हिस्सा रह गया है, तो इसको अंदर से आप क्रोशिए से या सुई से सिल सकते हैं, तो जिससे ये भी नहीं दिखेगा। और देखिए एक चीज़ और, अपन एक पैर तो हमने बनाया तो उसमें तो हमने सीधा सीधा बनाया, जब आप दूसरा पैर बनाएँगे तो आप इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि रो जिस तरफ़ से आ रही है आपको उसी तरफ़ से बनानी है। जैसे हमने इस तरफ़ से बनाई है ये वाली रो यूँ करके यूँ बनाए थे, तो देखिए यहाँ उस नीचे की तरफ़ से शुरू करेंगे और यूँ कर इस तरफ़ से यूँ राउंड रो बनेगी। क्योंकि आप थोड़ा सा जब आप बनाएँगे तो आपको ध्यान देखेंगे आप कि आप अगर आपने गलत बनाई है तो एक जो रो होगी, जो फ़र्स्ट रो, वो ऊपर की तरफ़ उठी हुई होगी, तो आप उस रो को ही अगर आपको सीधा करना है तो फिर बाकी में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, सेम लगेगा। लेकिन अगर आपने उसको गलत तरफ़ से बना दिया तो वो ऊँची उठी हुई दिखेगी, इस पैर से अलग दिखेगी। तो आप बनाते वक्त इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो ये देखिए और मैंने इसमें देखिए, ये मैंने डोरी बनाई हुई है। तो आप भी कोई भी डोरी बना के यहाँ पे आप यहाँ से डालेंगे सुई में या आप उसमें क्लिप में डाल के इस तरफ़ से डालेंगे और वापस घुमाते हुए इस तरफ़ लेके आ जाएँगे। छोटे छोटे जैसे हम नाड़ा डालते हैं और यहाँ बांधने के लिए हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.